प्रधान मंत्री मोरिशन, आस्ट्रेलिया और भारत के ट्रेड मंत्री और हमारे साथ जुड़े दोनों देशों के सभी मित्रगण नमस्कार, एक महने से भी कम समय में आज मैं अपने मित्र स्कॉर्ड के साथ तीसरी बार रूबरू हूँ पिछले हपते हमारे बीच वर्चुल समीट में बहुत प्रोडक्टिव चर्चा हुई थी उच समय हमने अपनी टीम्स को एकॉनमिक कॉपरेशन एंड ट्रेड अग्रिमेंट पर बात्चित सिग्र संपन करने का निर्देश दिया था और मुझे बहुत खुशी है कि आज इस महत्वपूर समझेवते पर हस्ताक्षर हो रहे हैं इस असाधार उपलब्धी के लिए मैं दोनों देशों के ट्रेड मंत्रियों और उनके अधिकारियों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं मैं आस्ट्रेलिया के पूर्व प्रधान मंत्री और वर्तमान में प्रधान मंत्री मौरिसन के ट्रेड एन्वोई टॉनी एबट का भी विशेश रुप से अभिनंदन करना चाहता हूं उनके प्रयासों से इस प्रक्रिया में तेजी आई फ्रेंट्स इतने कम समय में ऐसे महत्वपूर्ण एग्रिमेंट पर सहमति बनना यह दिखाता है कि दोनों देशों के बीच कितना आपसी विश्वास है यह हमारे दीपक्षिय रिस्तों के लिए सचमुच एक वाटर सेड मोमेंट है हमारे अर्थववस्ताओं के बीच एक दूसरे की अवश्वक्ताओं को पूरा करने का बहुत पोटेंशल है मुझे पूरा विश्वास है कि इस एग्रिमेंट से हम इन अवस्वरों का पूरा लाब उठा पाएंगे इस समझोते के आधार पर हम साथ मिलकर सप्लाई चेंज की रिजिलियन्स बढ़ाने और इंडो पसिविक छेत्री स्टेबिलिटी में भी योगदान कर पाएंगे फ्रेंट्स पीपल टू पीपल ये रिष्टे भालत ऑस्ट्रेलिया मित्रता का महत्वपुन स्तंभ है ये एग्रिमेंट हमारे बीच स्टूडेंट्स प्रोफेशनल्स और परियर्टकों का आधान प्रदान आसान बनाएगा जिससे ये सम्मन और मजबूत होंगे मैं एक बार फिर दोनों देशों की टीम्स को इंडिया ऑस्ट्रेलिया एकोनोमिक कोपरेशन एंड ट्रेड एग्रिमेंट इंडोस एकता के प्रभावी और सफल नेगोशेशन पर बधाईया देता हूँ प्रधान मत्री मौरिसन को आज के आयोजन में सामीन होले के लिए मेरा हारदिक धन्यवाद और आस्ट्रेलिया में आने वाले चुनाओं के सफल आयोजन के लिए मेरी शुबकामनाई और आस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम को भी कल खेले जाने वाले विश्वकप फाइनल के लिए शुबकामनाई Namaskar